कई पिछले दिनों से मार्केट्स में करेक्शन देखने को मिल रहा है और लोगों का पोर्टफोलियो डाउन होता दिख रहा है और लोगों की चिंता उनके माथे पे दिख रही है। क्या ये डाउनफॉल, ये करेक्शंस कितने दिन तक चलेंगे? क्या और ज़्यादा करेक्ट होगा? भाई क्या दिक्कत है? तो करेक्शंस हो सकते हैं कुछ दिन तक चले, अप्स एंड डाउन तो आपको कुछ दिनों तक देखने को मिल सकता है। यूएस मार्केट की बात करें या इंडियन मार्केट की बात करें, वहाँ पे आपको करेक्शन देखने को मिल सकता है, कुछ दिनों तक भी देखने को मिल सकता है। अब उस सिचुएशन में हमें क्या करना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। नमस्कार, आप सबका स्वागत है और आज बात करेंगे कि भाई खेल तो अभी बाकी है, कोई जल्दबाजी ना करें, मौका मिलता रहेगा, बिल्कुल मिलता रहेगा, बीच बीच में मार्केट आपको मौका देगी। मार्केट कहाँ जाने वाला है? कहीं नहीं जाने वाला है। अप्स एंड डाउन होते रहते हैं, जैसे हम लोग गिरते हैं उठते हैं, वैसे मार्केट की सिचुएशन है। और ये कोई नया नहीं हुआ है भाई, मार्केट तो इससे भयंकर तरीके से गिरा है और भयंकर तरीके से उठा है, तो बहुत ऐसा नहीं है कि पहली बार हो रहा है, तो बहुत ज़्यादा चिंता की बात नहीं है। क्या करना चाहिए, कौन से म्यूचुअल फंड को पकड़ के रखना चाहिए, किस चीज़ में हमें जल्दबाजी नहीं करना चाहिए, आज इस वीडियो के अंदर हम लोग सब कुछ डिटेल्स में बात करने वाले हैं। क्योंकि लोगों को मैं देख रहा हूँ बहुत ज़्यादा वो चिंतित हैं, भाई मार्केट गिर रहा है, यूएस मार्केट की कंडीशंस खराब है। जैसे कि मैं यहाँ पे देख रहा हूँ, आपको देखने को मिल रहा है, मैंने यहाँ पे दो आपको देखने को मिल रहा है कि दो मैंने चार्ट लिए हैं और दोनों चार्ट जो है ना, एक चार्ट तो पहले आपको यहाँ पे बात करें यूएस मार्केट का चार्ट है, ये यूएस मार्केट का चार्ट है और ये हमारा निफ्टी का चार्ट है। दोनों के चार्ट में आप देख रहे हो कि भाई यहाँ पे करेक्शन देखने को मिल रहा है, गिरते हुए ही नजर आ रहा है, ठीक है। लेकिन क्या है, गिरावट कितने दिन तक चलेगी? गिर रहा है मार्केट, 5 दिन देख लीजिए, पिछले 5 दिन के देखिए तो बहुत अच्छा करेक्शन यहाँ पे 200, 220, 230 तक की करेक्शन आपको देखने को मिल रहा है। तो क्या मार्केट गिरेगा? क्या ये बहुत नीचे तक जाएगा? क्या नीचे स्तर पर जाएगा? क्या मार्केट देखिए यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ा बीच में, लेकिन फिर से देखिए तो यहाँ पे आपको घटते हुए और गिरते हुए मार्केट डाउनफॉल हुआ। यहाँ देखेंगे तो 180 पॉइंट, लगभग 200 पॉइंट के करीब मार्केट गिरा है। अब इस सिचुएशन में हमें क्या करना चाहिए, ये गिरावट कितने दिन तक चलेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो गिरावट हो सकता है कि कुछ दिनों तक चले, कुछ सालों तक तो नहीं चलने वाला है, और गिरावट के बाद एक नई ऊंचाई तक आने वाला है। निफ्टी एक अपना टॉप हाई क्रिएट करने वाला है। देखिए समस्या है ना कि जब हाई क्रिएट करता है तो आपको भैया थोड़ा सा करेक्शंस देखने को मिलते हैं और मिलते रहेंगे। अब इसमें बहुत ज़्यादा आपको पैनिक होने की जरूरत नहीं है। पैनिक हो जाएंगे ना तो बड़ा दिक्कत हो जाएगी।
हाँ, तो आपको क्या करना है कि इसमें सबसे मेन चीज़ है कि भैया टॉप अप करते रहिए। टॉप अप सबसे बेस्ट ऑप्शन है, अपने यूनिट्स को मिनिमाइज करके उसको अधिक से अधिक यूनिट लेने का, क्योंकि मार्केट नीचे NAV थोड़ा सा डाउनफॉल में चल रहा है, तो आपको अधिक से अधिक यूनिट अलॉट होगी और आफ्टर कुछ दिन बाद ये जो जलजला खत्म होगा तो फिर आपको एक अच्छा रिटर्न्स देखने को मिल सकता है। अब इस सिचुएशंस में कुछ म्यूचुअल फंड्स हैं जिस पे मैं आज फोकस करूंगा, जिस पे आपको ध्यान देना होगा। और ये मैं 5 आज के जो म्यूचुअल फंड्स हैं जिस पे आपको फोकस करना होगा। अगर आपने अपने पोर्टफोलियो में शामिल किया है तो प्लीज़ इसको आप रेडी मत करिए, और ना करने के पीछे मेरा कारण है कि इसमें मैं बताऊंगा क्यों नहीं करना है, because मैं विदाउट रीजन कोई बात नहीं करता। तो रीजन से मेरे पास, और मैं बात करूंगा क्यों नहीं करनी चाहिए। रिटर्न बनाता रहेगा, बिल्कुल चिंता वाली बात नहीं यार, पोर्टफोलियो है, अप्स एंड डाउन होते रहते हैं, ये नॉर्मल है। हम लोग के पोर्टफोलियो अप्स एंड डाउन होते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि आपके हो रहे हैं, और बड़े बड़े लोगों के अप्स एंड डाउन होते हैं, हाँ, जो लाखों करोड़ रुपए इन्वेस्ट कर रहे हैं। हाँ, तो फिर तो भैया करोड़ों अरबों वाले जब पोर्टफोलियो डाउन होती है, करोड़ों करोड़ रुपए पोर्टफोलियो डाउन होती है, हम लोग के तो हज़ार में डाउन हो रहे हैं, तो हम लोग इतने चिंतित है। बिल्कुल चिंता करने की बात नहीं है, चिंता करने वाले ऊपर वाला है। हमने 5 जो म्यूचुअल फंड्स लिए हैं आपके लिए, थोड़ा सा ध्यान देते हैं इसमें, थोड़ा सा फोकस करते हैं, थोड़ा फोकस करिए क्यों मैंने इस म्यूचुअल फंड्स को लिया है। पहले तो हमने देखिए एक्सिस मिड कैप, दूसरा HDFC mid cap, तीसरा है मोतीलाल ओसवाल, निपॉन है, और उसके बाद SBI Contra है। ये 5 फंड्स है जो कि आप देखेंगे तो लगभग 13 में आया था, ये 13 में आया था, 13 में आया था, लगभग 13 में भी आया है, 13 में भी आया, यानी पांचों चारों फंड जो है ना 14-13 के करीब हैं, यानी बहुत 10 साल 11 साल मार्केट में अप्स एंड डाउन देखे हैं। और अप्स एंड डाउन अगर लॉन्ग टर्म तक देखा है, इसका मतलब है कि इस भाई से झेला। AMU देखिए तो लगभग सबकी जो AMU है ना, कमाल का AMU है सर ना, देखिए बहुत बड़ा AMU आपको लेके मिलेगा। तो यहाँ पे देखें एक्सपेंस रेशियो सबका जो है एक से कम देखने को मिल रहा है। अब देखें यहाँ पे सबसे मेन चीज़ है रिटर्न। रिटर्न सबसे बेसिक चीज़ है। आप सबसे ज़्यादा मैं रिटर्न्स पे यहाँ फोकस कर रहा हूँ क्योंकि मैं लॉन्ग टर्म के रिटर्न्स की बात करूंगा। सभी जो देखेंगे तो 10 से 11 साल पुराना फंड है आपको देखने को मिल रहा है। 10 से 11 साल पुराना फंड आपको यहाँ पे, ये सारे फंड्स 10 से 11 साल पुराना फंड है। अब 10 से 11 साल पुराना फंड है तो आपको देख रहे होंगे बीच में बहुत सारे करेक्शंस आए हैं, 2020 कोरोना टाइम देखेंगे, लेकिन फिर भी इसने देखिए आपकी रिटर्न्स की मैं बात कर रहा हूँ तो सिंस लॉन्च जो हुआ है ये 20% का 21% रिटर्न्स बना के दिया है। वहीं पे HDFC mid cap ने 22% का रिटर्न्स बना के दिया है, मोतीलाल ओसवाल ने 25-26% रिटर्न्स बना के दिया है, वहीं पे निपॉन ने 16-17% रिटर्न्स बना के दिया है और SBI Contra ने 18% रिटर्न्स बना के दिया है। अब यहाँ पे देखेंगे लॉन्ग टर्म की बात करें, 10 साल की जब करेक्शंस की बात करें, देखिए 10 साल में लगभग इसने 17, 20, 19, 20, 22, 23% का रिटर्न्स बना करके इसने दिया है। अब ये सारे रिटर्न्स बना के दिए हैं, सारे रिटर्न्स एक दिन के रिटर्न्स नहीं है सर। मैंने 5 फंड्स को लिया है, पांचों फंड्स ने कंसिस्टेंटली पुराना फंड है, मैंने कोई नए फंड्स को सिलेक्ट नहीं किया और ये सारे फंड्स जो करेक्शंस देख चुके हैं, कोरोना टाइम के करेक्शंस और बाकी जो करेक्शंस थे उनको सबने झेला है, अप्स एंड डाउन झेल करके तब आए और इन्हें कंसिस्टेंटली 18, 19, 20% का रिटर्न्स बना के दिए। तो अगर आपके पोर्टफोलियो में है या आप पैसा इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं तो this fund is best for you. अब बात करेंगे कुछ अलग टर्म्स का। जैसे आपके दिमाग में कुछ क्वेश्चंस हैं, उस क्वेश्चंस को मैं डाउटफुली मैं इसको थोड़ा सा सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। और क्वेश्चन है कि PSU fund से एग्जिट कर लें। Public sector undertaking, public sector undertaking पे गवर्नमेंट का पूरा फोकस है। ये हो सकता है कि अभी थोड़ा सा डाउनफॉल इसमें देखने को मिल रहा है, बट इन फ्यूचर में इसमें अच्छे ग्रोथ भी देखने को मिल सकते हैं। तो बिल्कुल आप ऐसा मत करिएगा कि भाई इसमें पैसे इन्वेस्ट किए हैं अगर आप, तो बिल्कुल इसको आप एग्जिट मत करिए। स्मॉल कैप की बात करें तो स्मॉल कैप तो सिंपल है भैया, लॉन्ग टर्म में इसमें अगर करेक्शंस आते हैं तो बहुत ह्यूज करेक्शंस आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि इसकी वॉल्टिलिटी का जो नेचर है ना बहुत ज़्यादा है। तो ये नॉर्मल है कि थोड़ी सी भी अगर भूचाल आता है मार्केट के अंदर तो इसमें बहुत ज़्यादा गैप देखने को मिलते हैं, चाहे वो अपवर्ड गैप हो या डाउनवर्ड गैप। तो इसमें भी आपको बने रहना है और टॉपअप करना है। हाँ, सबसे मेन चीज़ है कि अगर फंड का जो NAV है कम हो जा रहा है तो भैया उसमें टॉपअप करिए। SIP close कर देना चाहिए? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं करना है भैया। SIP close करने का मतलब है कि और ज़्यादा अपना नुकसान करना। SIP continue करिए, क्योंकि आपके लोअर NAV पे आपको यूनिट अलॉट होंगे और फिर तो आपको अधिक यूनिट अलॉट होंगे। तो यहाँ बिल्कुल ऐसी गलती मत करिएगा कि भैया आपने क्या करना है, SIP close करना है। डिफेंस फंड जो कि लगभग 10 से 12% का करेक्शन देखने को मिल रहा है डिफेंस फंड के अंदर, ये थोड़ी सी सोचने वाली बात है। डिफेंस फंड में करेक्शंस तो है, बिल्कुल है, देखने को मिल रहा है, तो क्या डिफेंस फंड को टाटा बाय बाय कर देना चाहिए? बिल्कुल नहीं भाई, इसमें भी आप बने रहिए, टॉपअप कर दीजिए। ये मैं अपने अनुभव से बोल रहा हूँ because मैंने ये देखा है अच्छे अच्छे करेक्शन से, ये बहुत ज़्यादा नीचे नहीं आने वाला मार्केट। डाउनफॉल देखने को मिल रहा है, बहुत हाई चला गया भाई, एक लेवल से जानते हो इतना तेजी से बढ़ा है तो बबल्स थोड़े से आने के चांसेस हैं, because जो FII है और DII है थोड़े से पैसे अपने खींच रहे हैं। FI जो है फॉरेन जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं अपने पैसे थोड़े से खींच रहे हैं, इसलिए मार्केट थोड़े से डाउनफॉल हो रहा है। बट कोई डाउन नहीं है कोई भाई, अमेरिका जैसे कंट्री का इकोनॉमी और वहाँ की मार्केट डाउनफॉल हो रही है तो हमारी कंट्री की, लेकिन after sometimes we all are wish भाई ये बढ़िया होगा, बी पॉजिटिव और अच्छे से काम करिए। और हाँ भाई, वंस अगेन मेरे चैनल पे पहली बार आए तो जरूर सब्सक्राइब कर दे, ताकि भाई आपको ये टू जेड सारा अपडेट्स कंटिन्यूसली मिलता रहे, कोई भी मिस ना हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।